नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन स्वागत और अभिनंदन करता हूं अपने सभी प्रिय दर्शकों का। मंगल एक ऐसा ग्रह है जिसके अंदर तेज है, जिसके अंदर प्रताप है, जिसके अंदर ताकत है, जिसके अंदर जोश है, जिसके अंदर जुनून है, जिसके अंदर क्रोध है, जिसके अंदर सामने वाले को जवाब देने की क्षमता है। मंगल क्या है? मंगल रक्त है। रक्त यानी कि खून, जिसकी कहते हैं ना, जिसकी रगों में खून खौलता है, जिनकी रगों में खून दौड़ता है, वो लोग शूरवीर होते हैं। मंगल सेनापति है, मंगल हथियार है, मंगल ग्रह साहस है, आत्मविश्वास है, कॉन्फिडेंस है। मंगल जिसका कमजोर उसका आत्मविश्वास कमजोर। व्यवसाय में मंगल सेना है, यानी सेना के अधिकारी, सेना में जो भी लोग काम करते हैं, पुलिस, सेना, जहाँ पे शौर्य का काम होता है, सैनिक है मंगल, योद्धा है मंगल, बिल्डर है मंगल, इंजीनियर है मंगल, रियल एस्टेट के कामों को जोड़ता है मंगल, व्यापार का प्रतिनिधित्व करता है मंगल, टॉप के डॉक्टर खासकर सर्जन या पुलिस के बड़े अधिकारी, चाहे वो आई ए एस, पी सी एस या सेना के बड़े अधिकारी, ये सब वही होते हैं जिनका मंगल बलवान होता है। मंगल प्रख्यात भी बनाता है और मंगल कुख्यात भी बनाता है। अब इस दुनिया में अगर पुलिस है तो चोर भी है, तो दोनों तरीके की प्रवृत्ति मंगल देता है। तो कुंडली में अगर मंगल बली है, अच्छा है, तो आप बहुत प्रख्यात हो जाएंगे, और अगर खराब है तो कुख्यात हो जाएंगे। किसी ना किसी लाइन में तो आप तरक्की करेंगे ही करेंगे। मंगल क्रोध है, गुस्सा है, वृश्चिक राशि और मेष राशि का स्वामी है मंगल, और मंगल अपनी ही राशि वृश्चिक में पाँच दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को सुबह लगभग पाँच बजे प्रवेश करेंगे और चार जनवरी दो हज़ार इक्कीस की सुबह तक मंगल वृश्चिक राशि में ही गोचर करेंगे। यानी साल दो हज़ार इक्कीस का आखिरी महीना दिसंबर का और साल दो हज़ार बाईस की शुरुआत मंगल के आशीर्वाद से ही होगी। सभी बारह राशि वाले जातक जातिकाओं की मंगल के पास तीन दृष्टियां हैं। मंगल जहां बैठते हैं वहां से चतुर्थ, सप्तम और अष्टम भाव पर दृष्टि डालते हैं। मंगल की दृष्टि मिश्रित फल देती है। मंगल की दृष्टि शुभ या मित्र ग्रहों पर पड़े तो बहुत अच्छी, और अगर अशुभ या या शत्रु ग्रहों पर पड़े तो परिणाम बड़े विनाशकारी भी होते हैं। तो इस बात को आप समझ लीजिए कि मंगल दम है, ताकत है, साहस है, जोश है। मंगल एक सत्ताईस, अट्ठाईस, छब्बीस साल का जो लड़का होता है ना, जितना उसके अंदर जोश होता है वो मंगल है। तो मंगल अगर अच्छा है तो आप जरूर दंगल करेंगे, और मंगल अगर खराब है तो समझ लीजिए आप डरपोक भी बन जाएंगे। तो आइए अब जानते हैं कि आपकी राशि पर इस मंगल के परिवर्तन का क्या प्रभाव पड़ेगा। यह जानकारी चंद्र राशि और नाम राशि पर आधारित होगी। हम विस्तार से चर्चा करेंगे आपकी राशि की और साथ ही साथ जानेंगे उपाय जिससे कि मंगल को हम और बेहतर कर सकें। आइए शुभारंभ करते हैं। मंगल का यह गोचर आपके लिए क्या शुभ परिणाम लेकर आ रहा है, क्या सावधानियां लेकर आ रहा है। सबसे पहले एक नजर डालिए अपनी कुंडली पर। मंगल चौथे और एकादश भाव के स्वामी होकर एकादश भाव में गोचर करेंगे वृश्चिक राशि में। कहीं ना कहीं मंगल आपके लिए शुभ परिणाम लेकर आएंगे, क्योंकि ग्यारहवें भाव में कोई भी ग्रह अशुभ फल नहीं देता है। आप अपनी इच्छा के अनुसार लाभ कमा पाएंगे। कहते हैं ना कि मुझे वो नौकरी मिल जाए जिसमें मेरे मन मुताबिक मुझे सैलरी मिले, मुझे मेरे मन मुताबिक कुर्सी मिले, मेरे मन मुताबिक शहर मिले, मन मुताबिक ऑफिस मिले। तो यहाँ पे मन मुताबिक काम होगा। आप अपनी इच्छा के अनुसार काम करेंगे। आप इंटरव्यू में जाएंगे तो सामने वाला पूछेगा आपको कितना पैसा चाहिए, आप कहेंगे मुझे इतना पैसा चाहिए, उतना पैसा मिलेगा। बहुत ही अनुकूल रहेगा ये गोचर आपके लिए, फायदेमंद साबित होगा। आप सब कुछ पाने में सक्षम होंगे। हाँ, जो लोग प्रेम संबंधों में हैं वो थोड़े से निराश हो सकते हैं, क्योंकि रिश्तों में गलतफहमियां व्यस्तता की वजह से आ सकती है। तो अपने रिश्तों को भी सुधार के रखने की कोशिश करिएगा। आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, मन अच्छा रहेगा, दोस्त यार फ्रेंड सर्किल आपके काम आएंगे, परिवार के लोग सुखद जीवन बिताएंगे। आप अपने परिवार वालों को उनके सुख सुविधाओं की चीजें देंगे। विदेश यात्रा, विदेश में पढ़ना, विदेश में नौकरी, विदेश में शादी करने की इच्छा पूरी हो सकती है। नया कोर्स चालू कर सकते हैं पढ़ाई का, कोई हायर स्टडी के लिए जा सकते हैं, रुकी हुई पढ़ाई फिर से शुरू हो सकती है। आपकी ईमानदारी की प्रशंसा होगी, ईमानदारी के काम से आप और आगे बढ़ेंगे। हाँ, बहुत चटर पटर मसालेदार खाना भोजन इनसे बचने की कोशिश करिएगा। अपने स्वास्थ्य के प्रति थोड़ा सा सजग रहिएगा, लापरवाही मत करिएगा। मौसम बदल रहा है, इन सब चीज़ों का भी ध्यान रखिएगा।
अगर कोई दिक्कत परेशानी स्वास्थ्य को लेकर आती है तो डॉक्टरी जांच जरूर कराएं, एक्सरसाइज व्यायाम जरूर करें। ग्यारहवें घर में मंगल आपको दोस्त यारों से, या कई बार जैसे आप किसी पुरानी कंपनी में काम करते थे, वहां पर कुछ दोस्त यार थे, वो आपको कोई बता दे कि हमारी कंपनी में और अच्छी वैकेंसी निकली है, आप यहाँ पर अप्लाई कर लो, या दोस्त यारों की मदद से कोई आपका और अन्य बड़ा काम हो जाए, दोस्त यारों की मदद से आप विदेश पहुंच जाएं, दोस्त यारों की मदद से आप ग्रुप स्टडी करके अपनी पढ़ाई को बहुत मजबूत कर लें। यानी फ्रेंड सर्किल और आपकी पुरानी दोस्ती यारी यहाँ पर काम आने वाली है, बहुत अच्छी तरीके से काम आने वाली है, बढ़िया रिजल्ट देकर जाएगी। आप बढ़िया टीम लीडर होंगे, आप एक अच्छी टीम का मार्गदर्शन करेंगे, आपको आपके कामों से, आपके काम की प्रतिभा से, काम की सुंदर करने के तरीकों से पहचाना जाएगा। एक अच्छे मैनेजर होंगे, एक अच्छे घर के मुखिया होंगे, एक अच्छे व्यापारी होंगे। आप दूसरों पर नहीं, स्वयं पर विश्वास करेंगे कि मैं ये कर सकता हूं, मैं ये कर सकती हूं, मेरे अंदर दम है, मुझे दूसरों के सहारे की आवश्यकता नहीं है। मजबूत और साहसी होंगे, पीछे मुड़कर नहीं देखेंगे, आगे बढ़ते चले जाएंगे। सर्वोत्तम प्रयास करेंगे अपने लक्ष्य को पाने के लिए, जो बेस्ट होता है हंड्रेड परसेंट देंगे आप अपना। अच्छा बोलेंगे, बड़े बुजुर्गों के आदर्शों पर चलेंगे। हाँ, कई कई बार आपके नीचे जो काम करने वाले लोग होते हैं, आप उनकी छोटी छोटी गलतियों पर बहुत ज़्यादा गुस्सा कर जाते हैं, बहुत ज़्यादा सख्त हो जाते हैं, एक बहुत ज़्यादा सख्त टीचर बन जाते हैं। तो यहाँ पर थोड़ा सा विनम्रता लाइएगा। आप अपने संबंध अपने साथ काम करने वालों से भी अच्छे बनाकर रखें, ताकि उनका भी सपोर्ट आपको मिलता रहे। मंगल यहाँ पर आपको समृद्धि, सुख और आरामदायक जीवन देंगे। जीवन में सफलता पाने के लिए मेहनत ही नहीं बल्कि दूसरे लोगों का आशीर्वाद भी चाहिए होता है, सहयोग भी चाहिए होता है। अकेले कोई कुछ नहीं करता। तो यहाँ पर आप स्वयं तो प्रगतिशील होंगे, आपके साथ कुछ ऐसे लोग जुड़ जाएंगे, ऐसे विचार जुड़ जाएंगे, ऐसी संस्थाएं जुड़ जाएंगी जिनके साथ मिलकर आप कुछ कमाल कर देंगे जीवन में। दूसरों की बातों को सुनिए, समझिए, अपनी मत कहिए, अपनी कहिए, चुप रहिए, सामने वाले की सुनिए, फिर निष्कर्ष निकालिए कि करना क्या है। उच्च पद पर बने रहने के लिए आपको अपनी एक टीम बनानी पड़ेगी, क्योंकि अकेले आप कुछ नहीं कर पाएंगे। आपको एक अच्छी टीम चाहिए और टीम को बनाने के लिए आपको प्रयास करने पड़ेंगे। दूसरे की काबिलियत को नजरअंदाज मत करिएगा, हम ही हम हैं ऐसा नहीं है, आप भी हैं। दूसरे को भी प्रोत्साहन दीजिएगा, दूसरे को भी इज्जत दीजिएगा, तो बहुत आगे बढ़ते चले जाएंगे। आप अपनी उपलब्धियों के लिए बहुत अच्छा पदक पाएंगे, बहुत अच्छा इनाम पाएंगे, मेडल पाएंगे, दुनिया सल्यूट करेगी। अच्छे डॉक्टर होंगे, अच्छे सर्जन होंगे, अच्छे वकील होंगे, अच्छे प्रबंधक होंगे, अच्छे मैनेजर होंगे।
अच्छे शिक्षक होंगे, अच्छे शिक्षा ग्रहण करने वाले इंसान होंगे। धन दौलत यश की कमी नहीं होगी। शनि की साढ़े साती का प्रभाव है, लेकिन उसके बावजूद भी कहीं ना कहीं मंगल आपको अनेक तकलीफों से बचाते हुए जीवन में सुख प्रदान करेंगे। तो कहीं ना कहीं दिसंबर का अंत और जनवरी दो हज़ार बाईस की शुरुआत माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से होगी। आनंद ही आनंद होगा। अपनी माता जी का सम्मान करें, माता जी की सेहत का ध्यान रखें, पत्नी के जज्बातों को समझे, उनके साथ गलत फहमियां ना पाले रिश्तों में, और सफलता के घमंड में चूर चूर ना हो। अगर इतनी चीजों पर ध्यान रख लिया तो मैं यही कहूंगा, ऐसा समझिएगा जैसे ईश्वर का हाथ आपके सर पर हो, और जिसके सर पर ईश्वर का हाथ हो उसको कोई नहीं रोक सकता। वो पूरा संसार विजय करके ही दम लेता है। हनुमान जी की उपासना, माता पिता, स्त्री की सेवा और कटु वचनों से और अपने अधिकारों के गलत प्रयोग से बचिए, आपको आनंद आएगा। हरि ओम, नमस्कार।